तो आत्म निर्भर भारत है क्या? ये एक उमीद से भरी हुई किरन है कि जब ये महमारी खतम हो जाएगी तो हमारे में इतनी शम्ता होगी कि हम इस एकॉनमी को फिर से रिवाइब कर पाएंगे घर में ही पका कर खाएंगे, घर में ही सबजिया उगाएंगे और सबसे अची बात की देश का पैसा देश में ही रहेगा लेकिन सवाल ये आता है कि क्या आत्म निर्भर इंप्लॉइमेंट बढ़ाएगा? उमीद तो है आत्म निर्भर बनेंगे मैनिफेक्ट्रिंग हमारे देश में फैक्ट्री हमारे देश में बढ़ेगी रोज़ार भी बढ़ेगा उमीज तो है पर क्या हम आत्म निर्भर बने के लिए काबिल है या नहीं? हाँ 1991 के बाद LPG पॉलिसी आई थी तो हाँ हम कहें सकते हैं कि कहीं न कहीं किसी न किसी हर्त तक हम इसके काबिल हैं उमीद तो है बस अब करने की देर है हैस्टाइग नियू इंडिया हैस्टाइग स्वदेशी अपनाओ नमस्कार मैं डॉक्रर आर्के कंडडन आज जो आत्म निर्भर स्वाव लंभी वोकल और लोकल की जो बात हो रही है मैं कहना चाहूंगा वह समय के अनुरूप में इस समय जब हमारे सभी उद्योग जो हमारी मात्र भूमी के उपर हैं वो स्ट्रगल कर रहे हैं अपने सर्वावल के लिए तो मैं आप सब को ये बात अपीर करूँगा कि वह प्रोडेक्स आप खरीदें जो देश में निर्मित हैं देश में बन रहे हैं ताकि हमारा जो उद्योग जगत है जाए वो छोटे उद्योग हो जिसे हम लगू उद्योग कहते हैं या बड़े वेवसाई हों उन्हें ताकत मिलें उनके प्रोडेक्स दिकें ताकि उसमें काम करने वाले जितने भी हमारे करमचारी हैं उनका वेतन उन्हें मिल सकें और जो हमारी इंवरस्टि इस वक्त इस कागार पर है कि वह क्रेच कर सकती है और दिवालिया घोषित हो सकती है उसको भी परोख रूप से उसका समथन कर सकते हैं उसका सपोर्ट कर सकती हैं देश में निर्मित और बलीवी चीजों को करिब तो मैं आज के दिन आपसे कहना चाहूँगा कि अगर हमें देश को आत्म दिर्भर बनाना है, स्वाव लंबी बनाना है, तो हमें वोकल होना ही पड़ेगा अपने लोकल प्रोडेक्स के लिए, चाहे कुछ समय के लिए ही क्यों ना हो, हम रुदेशी चीजों को छोड़े और अपने देश भ झाहे झाहे की बनाना है, स्वाव लोकल प्रोडेक्स ट्रीन आपसे कि विए आपसे अपने तेशूख कि टूदेशने वोकल भिए पास से युदेट इस हैं जड़ेगा आपसे को छोड़ेगा अपसे बनाना है, स्वाव लोकल वोकल